तो welcome to your teacher class. और आज हम लोग बच्चों अध्याय 13 मिट्टी विज्ञान का कक्षा 7 का जो विज्ञान है अध्याय 13, पिछले बार मिट्टी के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था। और बच्चों आज हम लोग इसका अभ्यास यानी प्रश्न उत्तर को बनाएंगे। तो पहला प्रश्न है, सबसे उपयुक्त उत्तर को चिन्हित कीजिए। मतलब ती, तीन और चार विकल्प दिए, उसमें सबसे जो उपयुक्त है, सबसे सही है, उसका हमें उत्तर देना है। तो पहला क्वेश्चन है, जल धारण क्षमता सबसे अधिक होती है। तो बच्चों जल धारण क्षमता जो है सबसे अधिक होती है बच्चों चिकनी मिट्टी में। ठीक है, जल जल धारण क्षमता सबसे अधिक चिकनी मिट्टी में होती है। दूसरा प्रश्न है बच्चों, धान की फसल के लिए उपयुक्त मिट्टी है। तो धान की फसल के लिए उपयुक्त मिट्टी होती है चिकनी एवं दोमट मिट्टी। तो ग वाला विकल्प सही है। चलिए तीसरा क्वेश्चन है बच्चों यहाँ पर, किस प्रकार की मिट्टी में अंतःस्रवण दर सबसे अधिक होता है? तो बच्चों बलुई, हम लोगों ने पिछले बार पढ़ा था अंतःस्रवण दर किसे कहते हैं। तो सबसे ज्यादा अंतःस्रावण दर जो है वो बलुई मिट्टी में होता है। ठीक है, तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए आगे बढ़ते हैं। तो दूसरा प्रश्न है बच्चों, मिट्टी का निर्माण किस प्रकार होता है समझाइए। ठीक है, तो चलिए हम लोग इसका उत्तर देखते हैं क्या होगा। तो देखिए बच्चों आ जाइए आप पेज नंबर 175 पे, पेज नंबर 175 पे, और इस प्रश्न का जो उत्तर है वह हम पुस्तक से ही लिखेंगे। मिट्टी का निर्माण, क्योंकि सबसे सटीक परिभाषा यहाँ दी हुई है, तो इस प्रश्न का उत्तर कि मिट्टी का निर्माण कैसे होता है, प्रश्न 2 का उत्तर है। यहाँ से बच्चों आप लिखेंगे, कहाँ से लिखेंगे देखिए, तेज धूप के कारण चट्टानें गर्म हो जाती हैं और उसमें दरारें पड़ जाती हैं। ठंड या वर्षा होने पर उन चट्टानों में टूटने की प्रक्रिया होती है। इस प्रक्रिया में चट्टानों के अंदर पेड़ पौधों की पत्तियां, मृत सजीवों के अवशेष मिल जाते हैं। पवन, जल और जलवायु की क्रिया से चट्टानों के टूटने पर मिट्टी का निर्माण होता है। तो बच्चों यह हो गया आपके प्रश्न 2 का उत्तर। यहाँ मैं 2 लिख देती हूँ। यह हो गया आपके प्रश्न 2 का उत्तर। तेज धूप से लेकर यहाँ निर्माण होता है तक आप इसका उत्तर लिखेंगे। ठीक है, तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो बच्चों तीसरा प्रश्न देखिए क्या है, बलुई मिट्टी, दोमट मिट्टी तथा चिकनी मिट्टी में अंतर स्पष्ट करें। ठीक है, तो इस प्रश्न का उत्तर बच्चों हम यहाँ से लिखेंगे। देखिए मैंने यहाँ पे तीनों का अंतर यहाँ पे लिखा हुआ है, तीनों मिट्टी का मैंने अंतर यहाँ पर लिखा हुआ है। चलिए इसको हम लोग प्रश्न को देखते हैं तीनों को।
तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, यह प्रश्न आपके तीसरे प्रश्न का उत्तर है। तो यहाँ पर आप लिखेंगे बलुई मिट्टी। ये उत्तर है बच्चों आपके तीसरे प्रश्न का। बलुई मिट्टी, चिकनी मिट्टी, दोमट मिट्टी में अंतर स्पष्ट करना है हमें। तो बलुई मिट्टी का पहले लिखेंगे, यदि मिट्टी में बड़े कणों का अनुपात अधिक होता है तो वह बलुई मिट्टी कहलाती है। चिकनी मिट्टी, यदि सूक्ष्म कणों का अनुपात, सूक्ष्म मतलब छोटे कणों का अनुपात अधिक होता है तो इसे चिकनी मिट्टी कहते हैं। कण जुड़े होते हैं, ठीक है, इसमें क्या होता है बच्चों, कण जुड़े होते हैं। या दोमट मिट्टी, यदि बड़े और छोटे कणों का अनुपात लगभग समान होता है तो यह दोमट मिट्टी कहलाती है। ठीक है बच्चों, अब है दूसरा अंतर, देखिए हम लोग क्या लिखेंगे इसमें, दूसरा अंतर, बलुई मिट्टी में इसके बीच काफी रिक्त स्थान होते हैं, ये स्थान वायु से भरे होते हैं। चिकनी मिट्टी में इनके बीच रिक्त स्थान बहुत कम होता है, मिट्टी में वायु कम होती है। ठीक है, ये हो गया। और अब देखिए यहाँ पे इसमें क्या लिखेंगे, इस प्रकार की मिट्टी में पादपों की वृद्धि के लिए उचित मात्रा में जल धारण क्षमता होती है। ठीक है, उचित मात्रा में जल धारण क्षमता होती है। तीसरा इसमें क्या लिखेंगे, बालू के कणों के बीच, ठीक है, यहाँ पे ब है ये, बालू के कणों के बीच के स्थान में से जल की निकासी तेजी से हो जाती है, क्योंकि इसमें स्थान ज्यादा होता है, पानी डालते ही निकासी जो है जल की तेजी से हो जाती है। अब चिकनी मिट्टी में क्या लिखेंगे बच्चों, इनके कणों के सूक्ष्म स्थान के बीच जल रुक जाता है, यह भारी होता है क्योंकि इसमें जल होता है। तो इसमें जो कण होते हैं, जो स्थान होते हैं चिकनी मिट्टी में, उसमें पानी रुक जाता है। ठीक है, और दोमट मिट्टी में सबसे अच्छा क्या है, यह सबसे अच्छी मिट्टी कहलाती है पादपों के लिए, यानी कि पौधों के लिए। अब देखिए यहाँ पर चौथा, बलुई मिट्टी में दलहन, दाल, आलू की खेती की जाती है और चिकनी और दोमट मिट्टी दोनों में गेहूं, मक्का, चना, धान की खेती की जाती है। तो यह तीनों जो है आप अंतर जो है इस प्रश्न का उत्तर यह हो गया, बलुई मिट्टी, चिकनी मिट्टी, दोमट मिट्टी में अंतर। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इस अंतर को आप लिख लीजिए। यह हो गया आपके प्रश्न तीन का उत्तर। तो देखिए बच्चों, अब हमारा है चौथा प्रश्न, अंतःस्रावण दर से आप क्या समझते हैं? ठीक है, तो चलिए बच्चों, अब इस चौथे वाले प्रश्न का उत्तर देखते हैं। तो उत्तर में क्या लिखेंगे बच्चों? मिट्टी में पानी का सोखना, अवशोषण, अंतःश्रावण, ठीक है? जल की मिट्टी में अंत श्रावित होने में लगने वाले समय के आधार पर अंतःश्रवण दर की गणना ही अंतःश्रवण दर है, ठीक है? मिट्टी में पानी कितनी तेज़ी से अंदर जाता है, अंतःश्रवण दर कहलाता है। अंतःश्रवण दर जो होता है वो मिलीलीटर पर मिनट होता है, मतलब जल की मात्रा एमएल में और उसे हम भाग देते हैं अंतःश्रवण अवधि मिनट में, ठीक है? तो कितना जल कितने मिनट में अंदर मिट्टी में गया, यही अंतःश्रवण दर होता है। यह दर बलुई मिट्टी में सबसे अधिक और चिकनी मिट्टी में सबसे कम होती है। तो यह हो गया बच्चों आपके चौथे वाले प्रश्न का उत्तर। तो बच्चे चलिए अब हम लोग पांचवे वाला प्रश्न देखते हैं। पांचवा प्रश्न है, जल धारण क्षमता से आपका क्या अभिप्राय है? ठीक है, अंतःश्रावण दर और जल धारण करने की क्षमता में क्या अंतर होता है? तो हम लोग प्रश्न पांच का उत्तर देखेंगे, ठीक है। तो बच्चों उत्तर पांच में हम लोग लिखेंगे जल धारण क्षमता से आपका क्या अभिप्राय है, तो ये लिखेंगे उत्तर में, मिट्टी अपने में जल को रोके रखती है, जिसे मिट्टी में नमी कहते हैं। मिट्टी की जल को रोके रखने की क्षमता ही जल धारण क्षमता है। चिकनी मिट्टी की जल धारण क्षमता सबसे अधिक होती है। तो जल धारण क्षमता से क्या अभिप्राय है, आप यह लिखेंगे उत्तर पांच में। और जल धारण क्षमता में और क्या कहते हैं, ये जो है आपका अंतःश्रवण दर, यह जो है अंतःश्रवण दर से क्या अंतर है, ठीक है। तो इसका जो दूसरा प्रश्न है पांचवें वाले उत्तर का, इसमें आप अंतःश्रवण दर और जल धारण क्षमता लिख देंगे पांचवें प्रश्न के उत्तर में। और अंतःश्रवण दर जो है बच्चों, यहाँ पर यहाँ से लेकर आप यहाँ तक जो है मिट्टी में, यहाँ तक आप पांचवें वाले प्रश्न में अंतःश्रवण दर और जल धारण क्षमता दोनों को लिखेंगे, ठीक है। प्रश्न पांच में सबसे पहले जल धारण क्षमता लिखेंगे, क्या होता है, और इन दोनों के अंतर यानी जल धारण क्षमता और अंतःश्रवण दर में क्या अंतर होता है, इसके लिए ये वाला भी आप पांचवें प्रश्न में इसको लिखने के बाद ये वाला लिखेंगे, तो यह आपके पांचवें प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, ठीक है।
तो चलिए अब हमारा अंतिम प्रश्न है, प्रश्न नंबर छह। समझाइए कि मिट्टी के अपरदन तथा मिट्टी प्रदूषण को किस प्रकार रोका जा सकता है। तो चलिए हम लोग बच्चों इसका उत्तर देखते हैं। तो बच्चों उत्तर छह में देखिए हम लोग क्या लिखेंगे। मृदा अपरदन क्या होता है ये मैंने पिछले वीडियो क्लास में आपको बताया था, आप लोग जाकर पिछले वीडियो क्लास विज्ञान का देख सकते हैं। तो मृदा अपरदन को उत्तर हम क्या लिखेंगे, देखिए मृदा अपरदन को रोकने के लिए ज्यादा से ज्यादा, दो बार मैंने लिख दिया है सॉरी, ज्यादा से, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा पेड़ लगाना चाहिए, ठीक है। मृदा अपरदन को रोकने के लिए ज्यादा पेड़ लगाना चाहिए। पेड़ पौधों की जड़ें मृदा को मजबूती से बांधे रखती हैं। मृदा मतलब मिट्टी, पहला चीज बचाने का कैसे रोका जा सकता है। दूसरा है वनों की कटाई पर रोक, मतलब जितना ज्यादा वन की कटाई पर रोक लगाएंगे उतनी ज्यादा पेड़ पौधे मिट्टी को जड़ों से बांधे रखेंगी और मृदा अपरदन रोक सकता है। तीसरा, सीढ़ी नुमा कृषि, ढाल वाली भूमि पर सीढ़ी बनाकर खेती करने से पानी के बहाव को कम किया जा सकता है, जिससे मृदा का अपरदन कम होता है, ठीक है। चौथा, रासायनिक खाद कीटनाशक का कम प्रयोग करना। तो इन लोगों का जैसे रासायनिक खाद या कीटनाशक का प्रयोग जब हम मिट्टी में कम करेंगे तो हम मिट्टी के प्रदूषण को रोक सकते हैं। जैव उर्वरकों के प्रयोग को बढ़ावा देना। जैव उर्वरक जो होते हैं उससे मिट्टी की जो क्वालिटी है, जो मिट्टी का जो प्रदूषण है वो नहीं बढ़ता है, वो ठीक रहता है। छठा, घरों का कचरा बाहर खुले में नहीं फेंकना चाहिए। कचरा निर्धारित स्थान या सरकारी कचरा वाहन में ही डालना चाहिए। तो जो हम लोग घर के बाहर कचरे कहीं भी सड़क पर फेंक देते हैं उससे भी मिट्टी का प्रदूषण होता है। अगर हम इसको सही जगह पर फेंकेंगे या जो सरकार द्वारा कचरा वाहन आता है, गाड़ी आती उसमें फेंकेंगे तो मृदा प्रदूषण कम होगा। सातवां, भूमि यानी मृदा प्रदूषण से होने वाले दुष्प्रभावों के बारे में लोगों को जागरूक करना चाहिए। तो ये भी बहुत जरूरी है कि मिट्टी के प्रदूषण से क्या-क्या हो सकता है उसके बारे में लोगों को जागरूक करना चाहिए, ठीक है। तो बच्चों हमारा यहाँ पर ये अध्याय कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट वीडियो क्लास में बच्चों हम लोग पौधों में संवहन अध्याय चौदह पढ़ेंगे, ठीक है।